नमस्कार, मैं रवीश कुमार। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार भी राहुल गांधी की तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पाएंगे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 100 चुनावों में राहुल गांधी को हरा दें, लेकिन एक बार भी वे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते जिस तरह से राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवालों का सामना करते हैं। पिछले 10 साल का हिसाब तो यही बताता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक भी खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाए। आज गाजियाबाद के रेडिसन होटल में राहुल गांधी और अखिलेश यादव की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। हम बस यही देखने गए कि इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की व्यवस्था कैसी होती है, कैमरों की कितनी भीड़ होती है और सवालों की कितनी भरमार। न सवालों की कमी नजर आई और ना कैमरों की। बस यही सोचता रहा कि जब इतने कैमरे यहां आए हैं तब फिर टीवी पर विपक्ष क्यों नहीं दिखता है। यहां इतने सारे माइक रखे हैं, पत्रकार सुबह सुबह भागकर ड्यूटी पर आए हैं, रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, अपने अपने दफ्तरों में लाइव फीड भी दे रहे हैं, तब भी उनके चैनलों पर क्या लाइव चलता होगा? तब भी राहुल गांधी और अखिलेश यादव के बयान यूपी के ही जागरण या अमर उजाला में उस तरह से क्यों नहीं छपते हैं जिस तरह से मुख्यमंत्री योगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी के दूसरे नेताओं के छपते हैं। आखिर प्रधानमंत्री मोदी इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर सकते हैं, हमारा यह सवाल है। अगर उन्हें सवालों से घबराहट है, डर लगता है, तो मैं उनकी मदद कर सकता हूं। कम से कम भारत की जनता को यह देखने को मिले तो कि वे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, खुलकर उनसे सवाल पूछा जा सकता है। सारा पावर समेटकर खुद को आध्यात्मिक बताने और दिखाने का दावा भी करते हैं और एक बार खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस का रिस्क भी नहीं उठा पाते। आखिर खुद को संत और फकीर की तरह बताने वाले प्रधानमंत्री मोदी का क्या चला जाएगा अगर वे खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ जाएं और सामने की कुर्सी पर हम जैसे पत्रकार बैठे हों, उनका क्या चला जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने कार्यकाल में अनेक तीर्थ स्थानों के दर्शन किए, देवी देवताओं की उपासना और आराधना की। क्या तब भी उनके भीतर इतनी शक्ति नहीं आई कि चलो बुलाओ प्रेस कॉन्फ्रेंस और आने दो करण थापर को, सिद्धार्थ वरदराजन, नितिन सेठी, बसंत कुमार, अमन सेठी, मोहम्मद जुबैर, आलिशान जाफरी, बेतवा शर्मा, धन्या राजेंद्रन, अतुल चौरसिया, कैरवा के सागर और हरतोष बल को, मेघनाथ को भी पूछने दो इन्हें जो भी पूछना चाहते हैं। एक कमजोर से कमजोर आदमी भी देवी देवताओं की आराधना से लौटकर खुद में शक्ति का एहसास करता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की शक्ति कब आएगी?